Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और हम बात कर रहे हैं एप्टीट्यूड की, Teaching Aptitude की। इससे पहले का जो वीडियो है वो आप लोगों ने देख लिया होगा और हम लोग उसे उसमें काफ़ी सारे जो टेक्निक्स हैं टीचिंग की या हम कहें कि तरीके हैं टीचिंग के, उनके बारे में बात कर चुके हैं। और ये जो हमारी पीडीएफ है ये पूरी इंग्लिश में है, लेकिन मैं इसे हिंदी में भी आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। ऑलराइट, तो चलिए यहाँ पर देखते हैं पर्टिकुलर टू जनरल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका इंडक्शन और डिडक्शन मेथड को समझना, क्योंकि इससे ही अगर आपका टीचिंग मेथड से अगर क्वेश्चन आएगा तो इससे ज़रूर आता है कि इंडक्टिव मेथड ऑफ टीचिंग और डिडक्टिव मेथड ऑफ टीचिंग क्या है। ठीक है, तो यहाँ पर एक सेंटेंस है और यही सेंटेंस आपको एग्जैक्ट पेपर में देखने को मिल सकता है कि इस तरह से आ जाएगा, induction is simpler than deduction, deduction is simpler than induction, इस तरह से आ जाएगा। ऑलराइट, तो इंडक्शन का मतलब क्या होता है? इंडक्शन का मतलब होता है कि हमारे पास हमारे पास कोई एक्टिविटी है और फिर हम उसके बाद एक रूल या कंक्लूजन पे पहुंचते हैं। और डिडक्शन का मतलब ये होता है कि हम रूल पहले बता देंगे और फिर आपका आ, उससे आप मीनिंग को डिडक्ट करेंगे, या आ, रूल तक हम पहले रूल बता दिया फिर हम उसके एग्जाम्पल करेंगे। चलिए मैं आप लोगों को एग्जाम्पल बताता हूँ। ठीक है, कि जैसे पहले टीचिंग की जाती थी या आपने भी स्कूल में देखा होगा कि जो पुराने टीचर्स थे वो क्या करते थे कि अगर उन्हें आपको टेंसेस पढ़ाने हैं, सभी ने टेंसेस पढ़े होंगे, तो वो क्या करेंगे, आपको आपको पहले बताएंगे। एक सिंपल सा रूल बताता हूँ कि जो वर्ब है सिंगुलर के साथ में एस या ई एस लगता है। ऑलराइट, तो पहले उन्होंने रूल बता दिया आपको, अब वो आपको कहेंगे कि कुछ सेंटेंसेस लिखो कि he goes, she goes, it goes, इस तरह से वो सेंटेंस बताएंगे आपको। इसका मतलब पहले रूल बता दिया, उसके बाद आपको सेंटेंसेस बता दिए। तो ये हो गया आपका डिडक्ट करना। ऑलराइट, कि आपने रूल बताया फिर आप कंक्लूजन तक उसको प्रूफ करने की कोशिश करें कि ऐसा हुआ। अब आपको क्या किया, दूसरा तरीका ये है कि पहले आपको सेंटेंसेस बताएं कि मैंने बता दिया कि अगर जैसे ही, she, it ये हैं, इन पे कुछ सेंटेंसेस लिख दिए। चलिए अभी मैं रूल नहीं बता रहा, पहले सेंटेंसेस लिख लेते हैं। तो पहले मैं सेंटेंसेस लिखूंगा बोर्ड पे, she goes, he, okay sorry यहाँ भी शी हो गया, she goes, okay इस तरह से लिख रहा हूँ, it goes. अब आप इसे ध्यान से देखेंगे और यहाँ भी देखेंगे आप कि दे गो, दे गो, इस तरह से आपने सेंटेंस लिखा। तो आपको समझ में आएगा कि जब ही, she, it use हो रहा है तो एस और ई एस लग रहा है, लेकिन जब मैं दे का यूज़ कर रहा हूँ या आई का यूज़ कर रहा हूँ तो यहाँ पर हमें क्या यूज़ नहीं हो रहा है, एस और ई एस नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब आपको समझ में आएगा कि रूल है कि ही, she, it अगर आता है तो एस और ई एस लगेगा। तो आप अब रूल तक पहुंच गए हैं, अपने आप रूल तक पहुंच गए। तो जो नया टीचिंग मेथड है या हम कहें कि जो नए वे, वेज हैं, न्यू वेज हैं टीचिंग के, उसमें जो इंडक्टिव वे है, इंडक्टिव को, इंडक्टिव मेथड को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है, उसको बेटर माना जाता है। तो अगर आपके आंसर में आता है कि inductive method is better than deductive method, तो आप इसको करेक्ट मानेंगे। लेकिन अगर आया है कि deductive method is better than inductive method, तो आप उसे गलत मानेंगे। ऑलराइट, तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। In induction we arrive at a universal और general premise based on bits of knowledge derived by individual experience, where is the deduction we move from general to particular, समझ में आ रहा है, और एनालिटिकल मैनर। तो यहाँ पर है, तो generalization and principle should be given later. तो हमेशा क्या होता है, जो जनरलाइजेशन और प्रिंसिपल होते हैं उन्हें हमें बाद में देना होता है। अगर आप जैसे साइंस पढ़ा रहे हैं तो साइंस में भी आप पहले क्या करेंगे, एक्सपेरिमेंट करेंगे, और एक्सपेरिमेंट के बाद आप क्या करने वाले हैं, एक्सपेरिमेंट के बाद आप उसका जो कंक्लूजन होगा वो बाद में बताएंगे आप स्टूडेंट को, पहले नहीं। Alright, should be given later and be based on number of particular premise. तो आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा कि इंडक्टिव मेथड और डिडक्टिव मेथड में क्या डिफरेंस है। ठीक है, तो हम यहाँ पे देखिए universal general premise, okay, induction we arrive at, जो जनरल जो हमारा एक रूल है बाद में, तो सिंपली सिंप्लीफाई मैं इसे कर चुका हूँ, होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। It makes a lesson easier for student understand the phenomena. और जब क्या होता है कि हम इस तरह से पहले हम कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं या हम पहले कोई एक्सरसाइज करते हैं, अगर हम एक्सरसाइज कर सकते हैं, एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं पहले, तो उससे क्या होता है जो अंडरस्टैंडिंग है स्टूडेंट की वो बढ़ जाती है। तो ये हमारा क्या है, जनरल टू, यहाँ पे आपका पर्टिकुलर टू जनरल कंक्लूजन तक हम पहुँचेंगे। उसके बाद आते हैं next is whole to part. Okay, in twenty century Gestalt psychologist uh, summarized that we first perceive the object as a whole and then in parts. तो आपको क्या करना है कि uh, जो भी आप सब्जेक्ट मैटर स्टूडेंट को पढ़ा रहे हैं उसे पहले आप होल उन्हें बताएंगे, उसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करेंगे, फिर धीरे धीरे उसके पार्ट्स को आप पढ़ेंगे। तो इससे क्या होता है कि आपको ज़्यादा समझ में आता है। In other words we gain knowledge about the whole first and then about the parts. अब यहाँ पर देखिए, फॉर एग्जाम्पल, जो हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, when we see our fan working in our rooms, first of all the whole picture of the fan comes before us and then of its parts. तो सबसे पहले हम फ़ैन को क्या करेंगे, सबसे पहले हम अगर हमारे सामने फ़ैन है तो हम उसके पार्ट्स देखने की बजाय सबसे पहले हमारी नज़र पूरे फ़ैन पे पड़ती है, फिर हम उसके बाद धीरे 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 ऑब्जर्व करके उसके पार्ट्स को ऑब्जर्व करना शुरू करते हैं।
Similarly when we see some tree, अगर हमारे सामने कोई आ, आपका आ, पेड़ है तो हम सबसे पहले उस पेड़ को ऑब्जर्व करेंगे। तो जब हम पेड़ को पहले फर्स्ट पूरा, पूरा का पूरा ऑब्जर्व करेंगे, उसके बाद अगर देखेंगे कि इसकी जो लीव्स हैं, जो पत्तियां हैं उसकी, वो किस तरह की हैं, या उसका जो स्टेम है, ओके, वो किस तरह का है, तो हम ये सारी चीज़ें क्या करेंगे बाद में ऑब्जर्व करना शुरू करते हैं। तो इसी को हम क्या कहते हैं, गेस्टाल्ट थ्योरी ऑफ परसेप्शन। ध्यान रखिए कि गेस्टाल्ट थ्योरी ऑफ परसेप्शन क्या है कि पहले हम होल कंप्लीट को समझेंगे और फिर उसके बाद हम पार्ट्स को समझेंगे। Like you are talking about, we talked about leaves and if we talk about the flower birds, तो हम ये सारी चीज़ें flower birds, birds you can talk about. तो इस तरह से आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी कि Gestalt theory of perception whole to part. Next देख लेते हैं। ये, ये चीज़ें आप, जब आपको ये पीडीएफ ऑलरेडी ग्रुप में मैं प्रोवाइड कर चुका हूँ, इसे आप धीरे-धीरे देख सकते हैं। उसमें इनडेफिनिट टू डेफिनेट, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। और इसका मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि आपको ये सीक्वेंस वाइज जितने मेथड्स हैं वो सभी लर्न करने हैं। आपके माइंड में ये सारी चीज़ें होनी चाहिए जिससे कि आप आंसर्स को अच्छी तरीके से एनालाइज कर पाए। इनडेफिनिट टू डेफिनेट, देखिए ये वाला है, हमने कॉन्क्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट पढ़ा था, उसी की तरह हमने इनडेफिनिट टू डेफिनेट भी उसी से रिलेटेड है। It's a psychological fact that the pupil's intellectual development proceeds from indefinite to definite. पहली, as pupil grows his sense develops. जो हमारे स्टूडेंट्स हैं धीरे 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 उनके जो सेंसेस हैं, चीज़ों को देखने का नज़रिया है, वो धीरे धीरे डेवलप होता है। तो पहले हम इंडेफिनिट होता है हमारा नॉलेज, फिर हम उसे धीरे धीरे डेफिनेट करते हुए चलते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे कि एक छोटा बच्चा है, उसने क्या किया कि एक पैरट को उसने देखा, ऑलराइट, हमने उसे बताया कि ये आपका क्या है, पैरट है, ओके। सेकंड डे उसने एक क्रो को देख लिया, ऑलराइट। अब वो उसे क्या करेगा, वो उसे कहेगा ब्लैक पैरेट, ऑलराइट। उसने कहा कि ये क्या है आपका ब्लैक पैरेट है, क्योंकि उसने एक ही नाम सुना है अभी तक लाइफ में, वो है आपका पैरेट, ओके। तो उसका अभी कंप्लीट नॉलेज उसको नहीं है इन चीज़ों का। फिर आप उसे बताएंगे कि जो चीज़ ब्लैक होगी और पैरेट की तरह दिख रही होगी, ऑलराइट, पैरेट का जो बीक होती है, चोंच होती है, वो आपकी रेड होती है। तो आप उसे धीरे धीरे डेफिनेट करने की कोशिश करेंगे कि ये दो चीज़ें हैं, ऑलराइट। तो अभी उसका नॉलेज क्या था, अभी उसने एक चीज़ देखी थी सिर्फ पैरेट, अभी कुछ दिन बाद उसने दूसरी चीज़ देखी है, थर्ड चीज़ देखी है। तो इस तरह उसके क्या होंगे, जैसे जैसे बच्चा बड़ा होगा उसके जो सेंसेस हैं वो ग्रो होते जाएंगे, एक नॉलेज को दूसरी नॉलेज से एसोसिएट करेगा, उसमें डिफ्रेंशिएट करेगा और धीरे धीरे वो जो इंडेफिनिट उसका नॉलेज है उसे वो डेफिनेट करने की कोशिश करता है। Through these sense organs he gains the knowledge regarding different objects while living In the contact of his parents, brothers, sisters, other family members and the surrounding social environment. ये सारी चीज़ें उसे हेल्प करती हैं, जो सोशल इन्वायरमेंट है वो उसे हेल्प करेगा धीरे धीरे इन चीज़ों को गेन करने में। On the basis of this gain knowledge he gradually makes his personal concept regarding each object. अब देखिए मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया है, पैरट का एग्जाम्पल दिया मैंने, ऑलराइट, उसने पैरट देखा था, उसके बाद उसने देखा कि आ, ये क्या है, उसने कहा, जो सेकंड देखा उसने, उसने कहा कि ये ब्लैक पैरट है। हमने उसे बताया, हमारी हेल्प से हमने उसे बताया कि बेटा ये ब्लैक पैरट नहीं है, ये आपका क्या है, क्रो है। तो जब वो थर्ड टाइम किसी बर्ड को देखेगा, सपोज कीजिए उसने थोड़ा सा स्पैरो देख ली, छोटी सी साइज में वो छोटा है, तो उसने देखा कि उसे अब परसेप्शन होगा, ओके, कि आ, वो पूछेगा कि ये पैरट है या क्रो है। अब हम उसे बताएंगे कि नहीं ये तो साइज़ में बहुत छोटा है, ऑलराइट। तो उसके दिमाग में एक जो यहाँ पर एक वर्ड आया ना आपका पर्सनल कॉन्सेप्ट, इसको बहुत ध्यान से देखिए। तो पर्सनल कॉन्सेप्ट उसका बिल्ड होगा। पर्सनल कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग क्या होगा कि अब उसका जो पर्सनल कॉन्सेप्ट बन रहा है कि वो बोलेगा कि यार ये एक कलर है और कलर अगर डिफरेंट हो रहा है तो ये चीज़ का नाम भी बदल जा रहा है। वो देख रहा है कि अच्छा किसी चीज़ का अगर साइज चेंज हो रहा है तो उस बर्ड का भी नाम चेंज हो रहा है। ओवरऑल ये सभी क्या हैं, बर्ड हैं, ऑलराइट, ये सभी क्या हैं, बर्ड हैं। ये उसका पर्सनल कॉन्सेप्ट बन रहा है। तो टीचिंग में भी कई बार यही प्रॉब्लम आती है। आपने देखा होगा कि जैसे एक जो बेटर टीचर है, जो बेहतर टीचर है, वो एक मदर फादर हो सकते हैं, किसी के पेरेंट्स भी हो सकते हैं, ब्रदर हो सकते हैं, कोई भी, कि आपने उसे बताया कि ये पैरेट है, दूसरे दिन उसने क्रो देखा, उसने कहा ये पैरेट है, तो आप पता लगा उसको पीटना शुरू कर दिया आपने कि मैंने कल तुझे ये पैरेट दिखाया भी था, उसके बाद भी तू क्या कर रहा है, ये चीज़ को गलत बता रहा है। जबकि अभी उसका ये जो कॉन्सेप्ट है वो अभी डेफिनेट नहीं हुआ है, अभी वो फॉर्मेशन प्रोसेस में है। तो हमें ये समझना पड़ता है, एक जो अच्छा टीचर है वो इस बात को समझेगा कि जो अभी इसका कॉन्सेप्ट बिल्ड हो रहा है और मुझे इसको कुछ दिन और मुझे इसको फीड करना पड़ेगा। जब आप उस कॉन्सेप्ट को कॉन्टिन्यूसली फीड करते रहेंगे तो उसका कॉन्सेप्ट बिल्ड हो जाएगा। और ये सिर्फ मैं इंग्लिश के बारे में बात नहीं कर रहा, ये मैथ्स, साइंस और सभी चीज़ों में है। धीरे धीरे उसका जो स्टूडेंट हैं उनका कॉन्सेप्ट धीरे धीरे बिल्ड होता चला जाएगा और एक दिन वो इस चीज़ में एक्सपर्ट हो जाएंगे, जब तक सारी चीज़ें नहीं होंगी। देखिए इस एग्जाम्पल में पहली चीज़ थी कलर, ओके। अब आपको लग रहा होगा कि यहाँ पर हमने काफ़ी टाइम ले लिया समझाने में, लेकिन ये कॉन्सेप्ट, हमारा भी कॉन्सेप्ट बिल्ड होना बहुत ज़रूरी है कि जब तक बच्चे का कलर, साइज़, ओके, टाइमिंग और आप बोल सकते हैं कि साउंड, जो उनका बर्ड का साउंड है, ये सारे कॉन्सेप्ट उसके जब तक क्लियर नहीं होंगे बच्चे के, तब तक वो ऐसी मिस्टेक्स करता रहेगा। और इन मिस्टेक्स के बीच में जो हम उसे कहते हैं JPD, zone of proximal development, alright, इसको हम बहुत डिटेल में अभी देखने की कोशिश नहीं करेंगे क्योंकि काफ़ी टाइम लग जाएगा। लेकिन जेपीडी जो होता है वो ये होता है, सिंपल फॉर्म में अगर मैं आप लोगों को बताऊं कि जो उसने कुछ नहीं सीखा है और कुछ जो उसने सीखा है उसके बीच में काफ़ी सारे उसके क्या होंगे, कन्फ्यूज़न होंगे, और वही कन्फ्यूज़न को आप शॉर्ट फॉर्म में जेपीडी बोल सकते हैं, zone of proximal development. Means इसमें सबसे ज़्यादा लर्निंग होती है, यहीं पर सबसे ज़्यादा मिस्टेक्स होती हैं और सबसे ज़्यादा लर्निंग भी यहीं पर होती है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, काफ़ी हमने इस पर डिस्कशन कर दिया, तो होपफुली आपको ये, ये जो पार्ट है पर्सनल कॉन्सेप्ट का डेवलपमेंट किसी बच्चे का, ऑलराइट, जब वो छोटा है और जब वो बड़ा हो जाएगा तो इन दो के बीच में जो उसका पर्सनल कॉन्सेप्ट बनने वाला है वो आपको समझना बहुत ज़रूरी है as a teacher, alright, as a good teacher if you want to be. So these concept और ideas are generally vague, unclear, uncertain. तो जो उसके जो कॉन्सेप्ट होते हैं बच्चे के, जो छोटे में जब वो छोटा है तो उसके यूजुअली अनक्लियर और अनसर्टेन आइडियाज़ होते हैं हर चीज़ के बारे में। ओके, उसके लिए एक जो छोटा पेड़ है और एक जो बड़ा पेड़ है उसके लिए फ़िलहाल वो दोनों चीज़ें बराबर हैं, और जब तक हम उसे सर्टेनिटी नहीं लाएंगे, ओके, यहाँ पे देखिए अनसर्टेनिटी टू सर्टेनिटी, हमारा जो एज अ टीचर हमारा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो है कि हम अनसर्टेनिटी से उस बच्चे को सर्टेन नॉलेज तक कैसे पहुंचाएंगे। तो hopefully when you will be a teacher, जब आप लोग टीचर बनेंगे तो आप इन चीज़ों को यूज़ भी करेंगे, सिर्फ पढ़ने के पर्पज़ से नहीं पढ़ेंगे। साइकोलॉजिकल टू लॉजिकल, अब कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो हम साइकोलॉजिकली हमने देखी होती हैं और बाद में हमें उन्हें लॉजिकल बनाना होता है। Knowledge should take the course from psychological to logical. हमारा जो नॉलेज है वो क्या होना चाहिए, साइकोलॉजिकल से लॉजिकल टर्म तक आ जाना चाहिए। और इसे हम थोड़ा सा देखेंगे, थोड़ा सा अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। चलिए आप लोग यहाँ पर इसे देखते हैं, इसे थोड़ा सा, कि जब हम किसी चीज़ को साइकोलॉजिकली हमें सोचना पड़ता है और लॉजिकल उसे लेके आना पड़ता है हमें, ठीक है। तो एक एग्जांपल आप लोगों को मैं दे देता हूँ यहाँ पर कि कोई बच्चा है वो आपका है सिक्स क्लास में, ऑलराइट। तो सिक्स क्लास में आप उसे पहले आप एडिशन सिखाएंगे, सब्ट्रैक्शन सिखाएंगे, बाकी चीज़ें सिखाएंगे। उसके बाद आप मैथ्स में उसे क्या करेंगे, इक्वेशन सॉल्व करना बाद में सिखा सकते हैं, क्योंकि इक्वेशन जो होगी उसके अंदर ये मैथ, मैथ्स के सारी चीज़ें आपकी आ जाएंगी। अब इंग्लिश का एक टॉपिक ले लेते हैं कि जैसे इन केस आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं या चलिए इंग्लिश मीडियम का भी है, तो हम ये बोल सकते हैं कि पहले उसे हमें राइटिंग तक लाना पड़ेगा, डायरेक्टली हम उसे लेटर नहीं दे सकते। आप बहुत सारे स्कूल्स में देखते होंगे लेटर कहते हैं कि इसे आप रट लीजिए, ऑलराइट। तो आपको लेटर राइटिंग क्या है उसके उसमें आप लोगों को पहले आपको सेंटेंस स्ट्रक्चर अगर बहुत अच्छे से आते हैं तो आपको लेटर्स हो गए आपके, या आपकी जो कॉम्प्रिहेंशन स्किल हो गई, या आपका जो नोटिस आपको लिखना होता है, बाकी चीज़ें आप लोगों को पढ़ानी होती है बच्चों को, तो अगर उनकी सेंटेंस स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है तो इन चीज़ों को ऑलरेडी पढ़ लेंगे। तो आपने अगर टॉपिक पहले ले लिया कि आपने सोचा कि पहले चलिए लेटर थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसमें थोड़े ज़्यादा मार्क्स आ जाते हैं क्लास में, एग्ज़ाम में, तो चलिए सबसे पहले मैं बच्चों को क्या कर लेता हूँ, लेटर पढ़ाना शुरू कर देता हूँ। लेकिन नहीं, ये लॉजिकल नहीं है आपका, और नहीं ये साइकोलॉजिकली ये बच्चे इस चीज़ के लिए तैयार हैं। अभी आप पढ़ा तो देंगे लेकिन उन्हें पूरी तरह से नहीं आएगा। तो आपको यहाँ पे देखिए psychological arrangement as in lesson plan, आपका जो लेसन प्लान है वो बहुत बड़ा एक, ज़रूरी नहीं कि आपने लिखा है लेसन प्लान, पर आपके माइंड में एक प्लानिंग होनी चाहिए क्लास में जाने से पहले। Refers to selection and arrangement of content in accordance with the pupils age. आपके जो बच्चे हैं जिनको आप पढ़ाने जा रहे हैं उनको पढ़ाने का क्या है कि उनकी एज आपको पता होनी चाहिए कि आप किस एज को पढ़ा रहे हैं, आपको उनका अंडरस्टैंडिंग लेवल होना चाहिए। देखिए कि जैसे आप लोग देखते होंगे कि जो गवर्नमेंट स्कूल में आप लोग टीचर बनने जा रहे हैं तो उसमें आप लोगों को ध्यान देना पड़ेगा कि जो गवर्नमेंट स्कूल में बच्चे होते हैं यूजुअली उनका जो अंडरस्टैंडिंग लेवल होता है वो थोड़ा कम होता है, क्योंकि उनके जो बेसिक्स हैं उतने क्लियर नहीं होते, उनके बहुत सारे रीज़न हैं, बात नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि उनके अंडरस्टैंडिंग लेवल थोड़ी सी कम होती है। ऑलराइट, तो आप लोगों को वहाँ तक पहुँचना बहुत ज़रूरी है। अगर आप वहाँ तक नहीं पहुँचे तो आप बच्चों को ऊपर नहीं ला पाएंगे। उनका जो इंटरेस्ट है उसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, उनकी जो नीड्स हैं वो भी आपको बहुत ध्यान देनी पड़ेंगी। अब नीड का, नीड का कहाँ यूज़ करेंगे आप, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए, आप अगर किसी बच्चे को बिल्कुल उसका फ्यूचर अगर आप उसे क्लियर दिखा सकते हैं कि जो भी आप सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं उसमें आपको उसका इंटरेस्ट अगर बनवाना है तो आप उसे बताएंगे कि इंग्लिश, इंग्लिश के अगर आप टीचर हैं तो इंग्लिश पढ़ने के क्या फ़ायदे हैं। ऑलराइट, तब उसकी, उसे समझ में आएगा कि अच्छा मेरी नीड है इंग्लिश पढ़ना। जब तक आप उसे ये कन्विंस नहीं कर पाएंगे वो इंग्लिश नहीं पढ़ने वाला। आप उसे मैथ्स पढ़ाने की कोशिश तो करेंगे, लेकिन आप जब तक उसे बताएंगे नहीं कि इस मैथ्स का यूज़ क्या होगा आगे जाकर, आपकी जॉब में हो सकता है, आपके रेगुलर रूटीन में हो सकता है, आप किस तरह से बेहतर यूज़ कर सकते हैं मैथ्स का अपनी लाइफ को बेहतर करने के लिए, तब तक वो नहीं पढ़ेगा उस चीज़ को। ऑलराइट, तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है अगर आप लोग इसे ध्यान से देखते हैं कि आप अगर आप अपनी जो क्लास टीचिंग है उसे साइकोलॉजिकली तैयार करके उसे लॉजिकल एक ऑर्डर में अगर लगा सकते हैं तो आप एज ए टीचर बहुत अच्छा अचीव कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छे ये रूल्स हैं। बहुत सारा मैं एज ए टीचर मैं आप लोगों को ये सजेस्ट कर सकता हूँ कि ये सारी चीज़ें अगर आप लोग यूज कर रहे हैं अपनी क्लास में तो आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं इस चीज़ को। एम्पायरिकल नॉलेज इज़ एक्सपीरियंशियल, तो आप ये empirical to rational, rational to empirical to rational, इन दोनों वर्ड्स का मतलब क्या है? ऑलराइट, कि जो बच्चा है उसने अपनी एक्सपीरियंस से बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारा नॉलेज उसे होता है, लेकिन हमें उसे रेशनल करना पड़ता है। मीन्स कोई भी रेशनल चीज़ का मतलब होता क्या है? रेशनल चीज़ का मतलब होता है कि हमें उसके पीछे का लॉजिक भी समझ में आए। जैसा कि अगर आप इसे पूरा आप खुद इसे रीड करेंगे बाद में तो आप लोगों को वीडियो के बाद में ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। मैं आप लोगों को सिर्फ एक एग्जाम्पल यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर ये है कि that the sun rises in the east and sets in the west, ये उसने रोज़ देखा है, बच्चे ने इसको रोज़ देखा है, ये उसके लिए एक एम्पायरिकल फिनोमिना नहीं है, क्योंकि as a student he observes it. अगर वो एक स्टूडेंट है, स्टूडेंट मतलब कि जो हर चीज़ को ऑब्जर्व करता है, उस चीज़ को जानने की कोशिश कर रहा है, तो उसे हम एक स्टूडेंट मान के चलेंगे, ऑलराइट। बाकी इसे देख तो सभी लोग रहे हैं, तो इसको ऑब्जर्व करता है। लेकिन ये जो नॉलेज है, अगर हमें इसे रेशनल बनाना है तो हमें उसके पीछे का जो साइंस है उस चीज़ को हमें पूरी तरह से उसे क्लियर करना पड़ेगा। The principle governing the movement of the celestial bodies and is the rationale behind the students observation. और हम जब उसे पूरी तरह से बना देंगे, उसे सारी चीज़ें बता देंगे उसके पीछे, तो उसका जो नॉलेज है वो क्या हो जाएगा, रेशनल हो जाएगा। तो जो बुक में है, एक्चुअल में क्या है कि जो हमारे पास बुक है, बुक के अंदर क्या है, हमारा नॉलेज है, वो उस नॉलेज को हमें जो बाहर की दुनिया है, जो उसके एक्सपीरियंस है, जो उसके एम्पायरिकल एक्सपीरियंस है, जैसे जो भी उसने देखा है, ठीक है। जैसे हम चलिए एक साइंस का ही एक एग्जांपल ले लेते हैं कि आप लोग उसे क्या किया है कि उसने हमेशा देखा है कि जो एक जो स्टील का ग्लास होता है, राइट, स्टील के ग्लास में उसने टच किया था इसे, और उसने देखा था कि जब भी इसमें क्या था, गर्म पानी था, राइट, तो गर्म पानी को उसने क्या किया था, देखा था कि टच करके उसने देखा था, तो अंदर गर्म पानी रखा था हमने, लेकिन जो स्टील का ग्लास था वो कैसा हो गया था, हॉट हो गया था। ये उसका एक्सपीरियंस है, लेकिन उसे क्या है, अभी उसको इस चीज़ में लॉजिक उसको इसके बारे में पता ही नहीं है कि ऐसा हुआ कैसे, ऑलराइट। तो उसने इसे एक्सपीरियंस तो किया है, उसे एम्पायरिकल नॉलेज तो है, लेकिन अब हमारा जो मकसद है एज ए टीचर, हमारा मकसद है वो क्या है, उसको रेशनल बनाना। रेशनल कब बनेगा कि as a science science teacher जब हमने उसे लॉजिक इस चीज़ के बारे में बता दिया है। अब आप इसे क्या करेंगे, जो अगर आप एक लैंग्वेज टीचर की बात करें तो वो सारी चीज़ों के बारे में उसे बताएगा कि जो स्टील का जो ग्लास होता है उसे हम एक्चुअल में ग्लास नहीं, उसे हम टम्बलर बोलते हैं, ऑलराइट। टम्बलर की स्पेलिंग आप लोग सर्च कर सकते हैं, टम्बलर, ऑलराइट। तो ग्लास जो होता है उसे हम टम्बलर बोलते हैं, या जो वाटर है और वोकेबलरी आप उसे बता सकते हो। तो एज अ लैंग्वेज टीचर आप उसे उन सारी चीज़ों के बारे में नॉलेज दे देंगे, तो उसे उन चीज़ों के बारे में लॉजिक पता चल जाएगा, ओके, कि इन चीज़ों को हम क्या बोलते हैं और इसे किस तरह से हमें एक्चुअल रियल लाइफ में किस तरह से इसे प्रोनाउंस करना है और, और सारी चीज़ें। तो एज अ साइंस का एग्जाम्पल ज़्यादा बेटर है अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो।
तो ये हमने देख लिया कि एम्पायरिकल टू रेशनल क्या चीज़ है। देखिए इन सभी चीज़ों में आप लोगों को ध्यान देना है कि हम चीज़ों को सिर्फ याद नहीं करना। आप Teaching Aptitude तब तक सॉल्व नहीं कर पाओगे जब तक आपको एक एक जो चीज़ें हैं वो बिल्कुल आपके माइंड में कॉन्सेप्ट डेवलप नहीं होता है। तो राइट, तो समझने की कोशिश कीजिए इन सारी चीज़ों को। Analysis to synthesis. Initially the knowledge of pupils is vague, uncertain and unorganised. हमने देखा कि जो बच्चे हैं ऑलराइट, उसने बहुत सारी चीज़ें अपनी लाइफ में वो देखता है और उन चीज़ों को वो आ, अभी उसने उन्हें एनालिसिस ही किया है, उन चीज़ों को उसने सिर्फ देखा है, एम्पायरिकली उसने देखा है, उन चीज़ों को एक्सपीरियंस किया है। लेकिन हमारा एज ए टीचर उसे ये भी आपका रेशनल या लॉजिकली आपको उसे समझाना है, तब वो उसको सिंथेसिस कर पाएगा। For example while teaching geography, अब यहाँ पे जियोग्राफी का एग्जाम्पल ले लेते हैं। If the pupils are to be taught about earth, we shall study by dividing into different parts of the basis of climate. इसको थोड़ा सा मैं आप लोगों को एक जनरल उसमें बता देता हूँ कि जैसे इन केस आपको अभी हम क्योंकि जियोग्राफी भी पढ़ रहे हैं तो उसका ही एग्जाम्पल मैं आप लोगों को दे देता हूँ कि हमारे पास में जो पूरा वर्ल्ड है, ऑलराइट, वर्ल्ड का हम मैप देखेंगे कि यहाँ पे आपका ये अमेरिका हो गया या यहाँ आपका ये अफ्रीका हो गया, ब्रिटेन, स्पेन वगैरह, इटली, ऑलराइट, यहाँ पे हो गया आप लोगों के, ओके, ये आपके दूसरी कंट्रीज़ हो गई, ये आपका इंडिया हो गया, चाइना और ये सारी चीज़ें। अब देखिए जब आपका जियोग्राफी आपको पढ़ना है तो पहले आप क्या करेंगे, इन चीज़ों को, पूरी चीज़ों को एनालिसिस करेंगे। पहले आप इसे एज अ होल देखेंगे कि ओके ये सारी चीज़ें आप लोगों का यहाँ पर है। अब आप इन्हें पहले ब्रेक करेंगे कि आपने सबसे पहले इंडिया के बारे में पढ़ा, फिर आपने देखा कि okay let me study about America, ये आपने दूसरा आपका अमेरिका, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को बहुत डिटेल में नहीं पढ़ना अभी फ़िलहाल, हम जियोग्राफी नहीं पढ़ रहे, हम समझ रहे हैं कि एनालिसिस टू सिंथेसिस क्या है। अब आपने इन चीज़ों को एनालिसिस कर दिया सारी चीज़ों को, तो एज ए टीचर आपकी ड्यूटी है बच्चे को ये बताना कि आप इन चीज़ों को कैसे करेंगे। तो आपने इनको एनालिसिस कर दिया है कि ये आपके इतने पार्ट हैं पूरे वर्ल्ड में, नीचे जाके ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोगों ने क्या किया, ये सारी चीज़ें आपने उन्हें बता दी है। अब आपको क्या करना है, धीरे धीरे इनको एक एक पीस में पढ़ना है और फिर उसको सबको जोड़ना, means synthesis, synthesis means knowledge को आपको सिंथेसाइज करना, जोड़ना। अब आपको फिर से इसे जोड़ना है और एज अ होल पढ़ना है, तो आपको ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। अगर इन केस मैं आपको सिर्फ एक पार्ट ये सारा मैंने आप लोगों को दिखाया तो आप लोगों को समझ में आया होगा कि ओके वर्ल्ड इस तरह से दिखता है शॉर्ट में, अगर आप शॉर्ट में देखेंगे तो ये आपको इस तरह से दिखेगा। ये तो कुछ ज़्यादा ही अब गड़बड़ हो चुका है, लेकिन आप वर्ल्ड का अगर मैप देखेंगे तो आपको लगभग ऐसा कुछ दिखाई देगा। ऑलराइट, आपको वर्ल्ड का मैप, ये बहुत शॉर्ट में आप लोगों को अगर समझना है वर्ल्ड का मैप भी, तो इस तरह से आप बहुत शॉर्ट में इसे समझ सकते हैं। ऑलराइट, तो ये आपका जो वर्ल्ड का पूरा मैप है इस तरह से दिखाई देगा। तो आपको एग्जैक्टली एक रियलाइज़ होगा कि ओ दैट्स सो ईजी, आपको बहुत इजी लगेगा कि अच्छा ये तो बहुत इजी तरीका है। या आप फिर क्या करेंगे, इनको पार्ट में आपने पढ़ा और फिर आपने इन्हें फिर से एक सामने रख दिया है वन बाय वन। तो अब इसे आपने सिंथेसाइज कर दिया है नॉलेज को। अब आप लोगों के लिए ये माइंड में बिल्कुल सर्टेन हो जाएगा। या आप एक वर्ड आएगा यहाँ पे देखिए कि holistic and definite knowledge. Alright, किसके बाद जब हम किसी चीज़ को सिंथेसाइज कर लेते हैं तो हमारे पास होलिस्टिक एंड डेफिनेट नॉलेज हो जाता है। चलिए आप आगे चलते हैं। यहाँ पे मैंने वही सारी चीज़ें आप लोगों को देखना है कि आप लोगों को ये चीज़ें जैसे आपका ब्लूम्स टैक्सोनॉमी है, कॉग्निटिव ऑब्जेक्टिव्स हैं, एनालिसिस प्रोसीड्स सिंथेसिस, तो इस तरह की जो लाइंस है उन्हें जनरली आप लोगों को याद रखना है। राइट, आप लोगों ने देखा होगा सीटेट के एग्जाम में इन चीज़ों से काफ़ी सारे जो गलत होते हैं आंसर्स वो इन चीज़ों की वजह से ही होते हैं कि ये लाइंस हमें अच्छे से याद नहीं होती। तो एनालिसिस प्रीसीड्स सिंथेसिस, तो ये आपका क्या है, मैक्सिम आप इसे मान सकते हैं एक तरह से। फॉलो नेचर, यहाँ पर है आपका कि जो नेचर का मतलब है उसका जो हम प्रकृति बोले बच्चे की, तो हम बच्चे की प्रकृति के बारे में बात कर रहे हैं। फॉलो नेचर मीन्स स्टूडेंट के नेचर के अकॉर्डिंग हम उसे पढ़ाएं, ना कि हमारा एक फिक्स कोई मेथड हो। जो जिस तरह के बच्चे होते हैं उस तरह से उसे हमें पढ़ाना होता है। The meaning of maxim is to regulate the education of a pupil according to his nature. जो प्यूपिल है, जो स्टूडेंट है हमारा, उसके नेचर के अकॉर्डिंग हम उसे पढ़ाएंगे। So hence all the sources of education should be based upon the principles of physical and mental development of the pupil. तो दो चीज़ें ध्यान रखनी है आपको कि फिजिकल और मेंटल जो डेवलपमेंट है उसके अकॉर्डिंग ही हमें स्टूडेंट को पढ़ाना है। बाकी आप इन्हें बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। अगर आपको कहीं पे प्रॉब्लम आती है तो मुझे ग्रुप में आ, इन चीज़ों के बारे में आप डेफिनेटली जहाँ पर भी आपको समझ नहीं आता, आपको बस क्या करना है, स्क्रीनशॉट लेना है और मुझे उस स्क्रीनशॉट को भेज देना है। मैं आपको डेफिनेटली उस चीज़ का एक जो वीडियो है, जो डाउट सेशन का वीडियो होगा वो ज़रूर बनाऊंगा। सो इन शॉर्ट, जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ, in short the teacher should follow the nature of people. तो यहाँ पे है, अब ट्रेनिंग ऑफ सेंसेस की बात करें, the pupils may have five senses sense organs. ये तो एक यूनिवर्सल बात है कि ये हमारे पास सारी जो हैं, हमका पास sight, hearing, taste, smell and touch. अगर आप एक अच्छे टीचर बनना चाहते हैं तो आपको स्टूडेंट की इन सारी जो सेंसेस हैं उन फाइव सेंसेस को यूज करना पड़ेगा। अगर आप इनको कर पाते हैं तो आप वर्ल्ड के क्या हो जाएंगे, एक बेस्ट टीचर माने जाएंगे। ऑलराइट, तो ये सारी चीज़ें, all these senses are gateways of knowledge. ये बहुत अच्छी चीज़ है कि sense organs are gateways of knowledge. बहुत ही आ, बेहतरीन एक आ, हम कह सकते हैं मैक्सिम है टीचर के लिए। With the help of sense organs the pupil forms concept of his mind, size, type, color, weight, quantity, density, area and temperature. Like आप एक साइंस टीचर हैं तो आप अगर डेंसिटी पढ़ा रहे हैं किसी को तो आप क्या कीजिए कि एक बर्तन है उसमें आपका पानी, वैसे मैं इंग्लिश लैंग्वेज टीचर हूँ but I like science, so you can teach in this way, क्योंकि हमारे साथ आप साइंस के भी स्टूडेंट हैं वो जुड़ चुके हैं। आप दूसरे में इसमें आप वाटर रख दीजिए एक ग्लास में, आप इसमें सॉइल रख दीजिए, मिट्टी रख दीजिए, थोड़ा सा आप क्या करेंगे यहाँ पे आप आ, सीमेंट रख सकते हैं या कुछ सीमेंट तो नहीं क्योंकि आ, और चीज़ें, लेकिन आप जैसे सैंड रख सकते हैं, ऑलराइट, अलग अलग तरह की सॉइल रख सकते हैं। तो आप जब उसमें आ, क्या डालेंगे, एक स्टिक डालें डालेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि जिसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी, ऑलराइट, उसमें इजी इजीली नहीं जाएगा और जिसकी डेंसिटी क्या होगी, कम होगी, उसमें इजीली आप इसे पुश कर सकते हैं। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं कि जो एक सेंस है, एक्सपेरिमेंट को बहुत अच्छे से यूज कर पाएंगे। और अगर आप इन चीज़ों को करेंगे तो really you are going to love your teaching job and you will become a great teacher. Alright, hence teaching should maxi maximize the use of maxims, sense organs to help the student receive correct concept of things around him. तो जो हमारे जो सेंस होते हैं, ये बहुत ही मैक्सिम्स जो हैं वो ज़रूर आप इन सभी को लिख लीजिए। होपफुली कि आप लोग सभी अच्छे टीचर बने। तो आपके जो सेंस ऑर्गन्स हैं वो क्या करेंगे, कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से रिसीव कर सकते हैं। ऑलराइट, सेल्फ स्टडी। तो चलिए अब यहाँ पर जो क्लास है इसे एंड करते हैं। इसके साथ ही आप लोगों को जो दूसरी क्लास है Teaching Aptitude के साथ में, जैसे मैथ्स है और आपकी उत्तराखंड की हो गई, या अभी हम जो कॉन्स्टिट्यूशन का करने वाले हैं, तो जो छोटे-छोटे टॉपिक हैं उनको पहले एक तरफ को करके छोड़ देते हैं, फिर आपका जो हिस्ट्री और जियोग्राफी होगा उसको बहुत अच्छे से हम लोग करने जा रहे हैं, क्योंकि उसमें आप लोगों को बहुत इन डेप्थ आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा। तो ये जितनी छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं ऑलरेडी, जैसा कि आप लोगों का एजुकेशनल हिस्ट्री ऑफ इंडिया ये तो हम कर चुके हैं, उत्तराखंड भी काफ़ी बड़ा टॉपिक है, इसलिए धीरे-धीरे मैं उसको आगे बढ़ा रहा हूँ ग्रुप में। तो होपफुली कि आप लोगों को ये वीडियो पूरा समझ में आया होगा। जहाँ नहीं समझ में आया तो ज़रूर कमेंट करें और सेंड मी your details.